नमस्कार, मैं हूं Manmohan_Bhatt. आखिरकार केंद्र सरकार को इस बात का एहसास हुआ कि देश भर में महंगाई चरम पर पहुंच चुकी है, जनता परेशान है और अब जनता को कुछ राहत देने का समय है। केंद्र सरकार ने यह राहत पेट्रोल उत्पादों पर दी है। पेट्रोल की कीमतों में कमी की गई है, एक्साइज ड्यूटी कम की गई है, डीजल में भी एक्साइज ड्यूटी कम की गई है और एलपीजी सिलेंडर में भी एक्साइज ड्यूटी कम की गई है। जब एक्साइज ड्यूटी कम की जाती है तो उसी अनुपात में राज्य सरकारों की तरफ से लगाया जाने वाला वैट, जिसको वैल्यू एडेड टैक्स भी कहा जाता है, उस टैक्स में भी कमी हो जाती है। और उसका फायदा यह होता है कि कमी अगर एक्साइज ड्यूटी में होगी तो वैट ऑटोमेटिकली कम हो जाता है। साढ़े नौ रुपए के आसपास पेट्रोल की कीमतें कम हो गई हैं, सात से साढ़े सात रुपए के आसपास डीजल की कीमत कम हो गई है और दो सौ रुपए प्रति सिलेंडर की कीमत कम हो गई है बारह सिलेंडर तक, यानी उसके बाद अगर आप सिलेंडर लेते हैं तो उसमें कमी नहीं आएगी। एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताऊं, इस अनाउंसमेंट के बाद इस तरीके का प्रचार किया गया है कि एक लाख करोड़ रुपए का घाटा केंद्र सरकार को होगा, लेकिन वास्तव में यह घाटा नहीं है, बल्कि केंद्र सरकार की कमाई में थोड़ी कमी है। एक और महत्वपूर्ण बात, इस समय केंद्र सरकार पेट्रोल पर सत्ताईस रुपए के आसपास, डीजल पर इक्कीस रुपए के आसपास एक्साइज ड्यूटी वसूल रही थी। राज्य सरकार भी उन्नीस बीस रुपए के आसपास वैट पेट्रोल पर लेती है और ऐसे ही इससे थोड़ा कम डीजल पर लेती है। यानी कि अगर हम पेट्रोल की कीमतें देखें जो अभी एक सौ तीन, एक सौ चार रुपए के आसपास चल रही थी, तो उसमें पचास रुपए के आसपास सिर्फ एक्साइज और वैट हम टैक्स दिया करते थे, यानी पचास परसेंट के आसपास हम जो पेट्रोल या डीजल भराते हैं उसका पचास परसेंट हम राज्य और केंद्र सरकार को टैक्स देते हैं। अब केंद्र सरकार ने ये राहत देने की कोशिश की है, तमाम राज्य सरकारों से उसने ये उम्मीद जताई है कि वो अपने अपने राज्यों में वैट में गिरावट दर्ज करेंगे, जिसका फायदा आम उपभोक्ताओं को मिलेगा। राज्य सरकार ने नवंबर दो हज़ार इक्कीस में दो रुपए के आसपास वैट घटाया था उत्तराखंड में। अब ये देखना होगा केंद्र सरकार के फैसले के बाद राज्य सरकार वैट में कितनी कमी करती है, आम जनता को कितना फायदा पहुंचा पाती है। जो पेट्रोल अब तक एक सौ तीन, एक सौ चार रुपए लीटर उत्तराखंड में मिल रहा है, वो सीधा साढ़े नौ रुपए कम हो गया है, अब तिरानवे चौरानवे रुपए के आसपास वो मिलेगा। राज्य सरकार अगर थोड़ी वैट में कमी कर दे तो उसमें और गुंजाइश बनती है सस्ता होने की। और जब पेट्रोल और डीजल की कीमतें कम होती हैं, डीजल की कीमतें खास तौर पर, तो माल ढुलाई पर असर पड़ता है, उसका कॉस्ट कम होता है और उपभोक्ताओं तक जो सामान पहुंचता है उसकी कीमतों में भी कमी आने की उम्मीद की जा सकती है। तो अब देखना यह होगा जो कटौती की गई है ये कटौती कितने दिन तक रहती है, राज्य सरकार क्या राहत देती है और इसका असर कब आम उपभोक्ताओं तक बाकी सामान की कीमतें जो बढ़ी हुई हैं उसमें राहत के तौर पर दिखाई देता है। साथियों, आज की इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगले रिपोर्ट में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन अगर ये वीडियो अगर आपको पसंद आया, रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर लीजिए। नमस्कार।